Hey everyone, welcome back to my channel. अभी जो मौसम है, ठंडे का मौसम है, अभी ठंडा जा रहा है तो जितना भी हम लोग पीठा खा सकते हैं अभी खा लेते हैं, क्योंकि ठंडे के बाद ये खाने में अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पे हम लोग बनाएँगे आज जिसको है bhapa pitha जिसको बोलते हैं। तो हमने यहाँ पे ले लिया है राइस पाउडर। ये राइस पाउडर लेके हम लोगों को नॉर्मल राइस पाउडर लेना है, जो मार्केट का मिलता है वो ले सकते हो या आप घर पे भी बना सकते हो। तो मैंने मार्केट वाला राइस पाउडर ले लिया, यहाँ पे 250 ग्राम राइस पाउडर है और मैं इसको धीमी स्टीम में दो मिनट के लिए मैं मुझे भूनना है। ये जो है रेसिपी, ये महाराष्ट्र में मोदक बोलते हैं, हम लोग में यहाँ पे बोलते हैं bhapa pitha, मगर डिज़ाइन थोड़ा सा अलग होता है, वो थोड़ा सा राउंड शेप होता है और हम लोग थोड़ा सा बुकफुल शेप में बनाते हैं। तो मगर नाम अलग है, डिफरेंट डिज़ाइन है, मगर खाने में स्वाद बहुत ही सेम ही है, डिट्टो सेम है स्वाद। तो मैंने यहाँ पे दो मिनट के लिए उसको अच्छी तरीके से भून लिया, फिर मैंने गर्म पानी इसमें ऐड कर दिया। फ्लेम को ऑफ कर दूँगी अभी और अच्छी तरीके से गर्म पानी से हम लोग मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इमीडिएटली हम लोग इसको कवर करके कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए हम लोग इसको छोड़ देंगे। छोड़ने के बाद 10 मिनट हो चुका है, अभी भी गर्म है। अभी हम लोग इसको गूंद लेंगे। जैसे हम लोग आटा को गूंदते हैं उसी टाइप से हम लोगों को इसको अच्छी तरीके से इसको गूंदना है। ये गरम गरम ही गूंदना चाहिए, ज़्यादा ठंडा होगा तो ये अच्छा नहीं होता, इसलिए मैं इसको गूंद रही हूँ। थोड़ा सा आप रेस्ट दीजिए, फिर आप इसको अच्छे तरीके से गूंद लेना है। गूंदने के बाद इसको फिर से हम लोग कवर करके दो से तीन मिनट तक रखेंगे और छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने बॉल्स बना लिया, जितना भी ये बॉल्स है मैंने पहले से बना के रख दिया। और यहाँ पे मैंने कोकोनट को गुड़ से कोट कर लिया। यहाँ पे एक कोकोनट है और जितना कोकोनट है उसी हिसाब से आपको गुड़ लेना है और इसको अच्छी तरीके से फ्राई करना है और इसको भी ठंडा होने के लिए मैंने साइड में रख दिया। अभी छोटे-छोटे मैं बॉल्स बना लूँगी। जैसे होता है ना राउंड कटोरी जैसे बनाना है आपको, आपको जो शेप आता है आप वैसे बना लो। मोमोज बनाना आता है मोमोज जैसे बना लो, या आपको मोदक बनाना आता है मोदक जैसे बना लो। खाने में सेम टेस्ट है। और भूलना मत, नारियल में एक चम्मच घी डालना। अगर ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो तो ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हो आप। तो मैंने नारियल में सिर्फ घी डाला है, कोई ड्राई फ्रूट्स वगैरह मैंने यूज़ नहीं किया। और आप देखो बड़ा सा एक कटोरी बना लिया, जितना पतला होगा उतना ही अच्छा बनता है। और फिर हम लोग इसके अंदर नारियल डाल देंगे। नारियल डालने के बाद आप इसको सील मारना है, जस्ट इसको जॉइन करना है अपने हाथों से और उसके ऊपर जो डिज़ाइन आपको आता है वैसा ही बना लो। अगर डिज़ाइन नहीं आता है तो नॉर्मली प्लेन ही ऐसे ही छोड़ देना है आपको।
आप ये जैसे हम लोग ना ठंडे के मौसम में जैसे शाम को बैठे रहते हैं ना, तब ये स्टीम करो और शाम को टिफ़िन में खा लो। इतना अच्छा है, आपको डिनर करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये राइस ऑलरेडी है इसमें और कोकोनट है, जैगरी है, इतना ख़राब भी नहीं है। आप खाना ज़रूर और ट्राई करके बताना मुझे आपको कैसे लगा। ये वाला ज़्यादातर हम लोग गणपति में बनाते हैं, क्योंकि गणपति का मोदक जो होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट शेप होता है। तो गणपति के दिन में मेरे घर में तो हमेशा ये होता है और ठंडे के दिन में ये वाला डिज़ाइन होता है। और गणपति में थोड़ा सा मोदक बनाते हैं हम लोग घी वाला, तो वो भी सेम प्रोसेस है। आप ये प्रोसेस में बना के मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और फिर यहाँ पे मैंने गर्म पानी चढ़ा दिया स्टीम करने के लिए। जैसे नीचे गर्म हो चुका है, मैं स्टीमर में चढ़ा दिया है सब। ध्यान में रखना है स्टीमर में आपको घी लगाना है इसमें, नहीं से ये चिपक जाएगा। और फिर आप इसको स्टीम कर लेना है। स्टीम करने के लिए सिर्फ पंद्रह मिनट की स्टीम ज़रूरी है। पंद्रह मिनट आप टेन से पंद्रह मिनट तक रख सकते हैं, ट्वेल्व मिनट्स भी रख सकते हैं। तब आप इसको निकाल देना है। आप देख सकते हो इतना अच्छे से स्टीम होता है, पंद्रह मिनट हो चुका है और इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो चुका है। अभी हम लोग एक एक करके निकालेंगे। ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो मैं सबको निकाल लूँगी। अगर आप थोड़ी देर ठंडा होने के बाद निकालते हैं तो इजीली निकल जाता है। गरम गरम थोड़ा सा मीन्स ये निकालने में थोड़ा सा वो होता है, प्रॉब्लम होता है, मगर घी लगा हुआ है इसलिए इजीली निकल रहा है। तो मैं सबको निकाल चुकी हूँ और ये बहुत ही सॉफ्ट है। आप एक के बाद एक खाते रहोगे, इतना टेस्टी है। आप ड्राई फ्रूट्स के साथ ज़रूर ट्राई करना। तो मैं ये हाथ से मैं तोड़ नहीं सकती हूँ क्योंकि इतना गर्म है, इसलिए मैं नाइफ़ से आपको काट के मैं दिखा रही हूँ कैसा है। और ये बहुत ही टेस्टी है। ये मेरे घर में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। हम लोग इसको बोलते हैं bhapa pitha. तो इसके अंदर आप स्टफ़ कर सकते हो ड्राई फ्रूट्स वगैरह। तो मुझे तो नारियल से बहुत पसंद है। तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना और यूट्यूब से देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर देना और फेसबुक से देख रहे हो तो फॉलो कर देना। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं। Thank you.